Hello and welcome to my channel. आप सभी का मैं स्वागत करता हूं और आज से हम लोग एक नया सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं। हम यहां पे जो भी हिंदी मीडियम के छात्र हैं जिनको जैसे कि राष्ट्रीय संस्करण जो दैनिक जागरण का होता है, ये अगर उन, उन लोगों तक नहीं पहुंच पाता है, दैनिक जागरण हो गया, फिर जनसत्ता हो गया, या फिर और भी जो भी न्यूज़पेपर हैं जो आपके गांव तक नहीं पहुंच पाता है, या फिर आप लोग अगर bpsc, upsc और फिर किसी भी स्टेट सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें ये जो न्यूज़पेपर का जो होता है अहम रोल होता है, तो फिर बहुत बड़ी योगदान भी रहता है इसमें कि आ, तो इसलिए हम लोग क्या करेंगे कि हम लोग डेली इस सीरीज में हम लोग दैनिक जागरण, जनसत्ता जैसे जो भी राष्ट्रीय संस्करण जो भी न्यूज़पेपर का है उसको हम लोग करेंगे। The hindu newspaper best मतलब माना जाता है, लेकिन आ, हिंदी मीडियम के जो स्टूडेंट हैं उनको पढ़ने में थोड़ी सी तकलीफ़ होती है, कठिनाइयाँ होती है, तो इसलिए हम लोग यहाँ पे दैनिक जागरण का शॉर्ट में हम लोग पढ़ने की कोशिश करेंगे और मेन थीम जो है उसको हम लोग यहाँ पे कवर करेंगे। आशा है कि एक ये आप लोगों को सीरीज जो है वो बहुत ही अच्छा लगेगा। और चलिए फिर आज है दो मार्च और मेरा नाम है रवि और मैं आप लोगों को शुरू करने जा रहा हूँ आप लोगों के समक्ष ये दैनिक जागरण का न्यूज़पेपर। ठीक है, वीडियो जो है वो मैं कोशिश करूँगा कि सुबह में ही लेकर के आऊँ, लेकिन अभी फ़िलहाल ये मैं मतलब अभी अपलोड कर रहा हूँ, तो इसके लिए मैं आप लोगों से आप लोगों से मैं राय चाहता हूँ कि बताइए कब वीडियो को अपलोड किया जाए। ठीक है, तो चलिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, बहुत सारी चीज़ों को सीखने को मिलेगा। ये पहला हम लोग इसमें इम्पोर्टेंट न्यूज़ को कवर करेंगे। सारे न्यूज़पेपर, सारे न्यूज़ जो होते हैं कवर करने के लिए ज़रूरी नहीं होता है, ठीक है, लेकिन इसमें जो हम मेरे लिए, जो हमारे एग्जाम के लिए जो इम्पोर्टेंट है। और एक और बात ये बताना चाहते हैं, bpsc में जो essay ऐड कर दिया है ना, तो essay की तैयारी कैसे करें, तो फिर हम न्यूज़पेपर पर अगर पूरी तरीके से कमांड कर लेते हैं तो सबसे पहले तो current affairs आपका क्लियर हो जाएगा। दूसरी चीज़ ये आप लोग को जैसे जो भी टॉपिक यहाँ पे चलेगा, जैसे कि मान के चलिए पॉलिटी से रिलेटेड अगर कोई सुप्रीम कोर्ट का फैसला है या फिर कोई किसी राज्य में जैसे दल बदल कानून हो गया, इन सब सारे चीज़ों को आप वहाँ पे मतलब देखने को मिला। जैसे पॉलिटी से रिलेटेड हो गया, ज्योग्राफी से रिलेटेड हो गया, जैसे कि अभी भूजल संकट उत्पन्न हुआ है, हो रहा है, ठीक है, ग्लोबल वार्मिंग का है, तो ये तो ज्योग्राफी का चीज़ हो गया, तो उसको भी हम लोग यहाँ पे कवर करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। और फिर जैसे कि आ, आप current affairs के साथ साथ एडिटोरियल जो है ना, एडिटोरियल भी मैं यहाँ पे करवाऊंगा। एडिटोरियल से ये फ़ायदा होता है कि आप लोग एक अच्छा किसी भी विषय वस्तु पे आप अच्छी पकड़ बना लेते हैं, ठीक है। तो एडिटोरियल को भी मैं यहाँ पे करवाऊंगा, उसका मेन थीम बताऊंगा और एग्जाम में उसको कैसे यूज करना है उस उन सब चीज़ों को भी मैं बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए, और I hope कि ये सीरीज़ आप लोगों को अच्छा लगेगा, लास्ट तक बने रहिएगा। चलिए मैं शुरू करता हूँ, ठीक है। आज है दो मार्च और ये पहला न्यूज़ ये निकल करके आ रहा है कि बीबीसी को करना होगा कानून का पालन, ठीक है। इसमें क्या हुआ है कि ये बीबीसी जो।
बीबीसी ने क्या किया था, ये पूरे न्यूज़ का मैं वो चीज़ बता देता हूँ आपको, थीम बता देता हूँ। इसमें क्या हुआ कि जो विदेश सचिव, विदेश मंत्री जो हैं, ये क्लेवरली हैं जो ब्रिटेन के हैं, उन्होंने क्या किया है कि मतलब वो अपने अभी जी ट्वेंटी का जो मीटिंग चल रहा है वो, तो फिर उसमें ये आए हुए हैं विदेश मंत्री, क्या नाम है इनका, इनका नाम है क्लेवरली, ठीक है, ये ब्रिटिश की है। तो बीबीसी क्या है कि बीबीसी ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग जो सेंटर था वो क्या करता था कि आ, मतलब एक चैनल है, ये क्या करता है कि न्यूज, न्यूज को मतलब प्रसारित करता है। हाल ही फिलहाल की पिछले आप लोग न्यूज़पेपर अगर पढ़ते होंगे या फिर करंट में बने होंगे तो आपको पता होगा कि बीबीसी ने क्या किया था कि एक जैसे हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जो गोधरा कांड जो हुआ था गुजरात दंगों को लेकर के, उस पर एक इंटरव्यू बीबीसी ने लिया था और उस इंटरव्यू को उन्होंने सर्कुलेट कर दिया। कहाँ पे सर्कुलेट कर दिया? ऑल ओवर यूट्यूब पे या सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे उन्होंने वो डाल दिया, ठीक है। तो क्या हुआ कि उस समय फिर क्या हुआ कि ये देश में एक माहौल जो है उसको ख़राब करने के मतलब एवज में उनको क्या किया गया, बीबीसी को बैन कर दिया गया। कहाँ से बैन कर दिया गया? अपने इंडिया से, मतलब बीबीसी इंडिया से इसको बैन कर दिया गया, ठीक है। और जब बैन कर दिया गया उसके बाद से बीबीसी के जितने भी मतलब जो बीबीसी पे क्या हुआ है कि जो भी इंडिया में उसका ऑफिस है वहाँ पे क्या किया गया कि आ, मतलब वहाँ पे छापा पड़ा है, ठीक है। छापा पड़ा है किसका? तो आयकर विभाग का छापा पड़ा है। तो आयकर विभाग पे जैसे ही छापा पड़ा है, ठीक है, तो उन्होंने मतलब विदेश मंत्री जो अभी मंत्री जो ब्रिटेन के हैं क्लेवरली जो यहाँ पे आए हुए हैं, उन्होंने कहा कि मतलब उसका मुद्दा उठाया। किसके सामने वो मुद्दा उठाया? तो वो मुद्दा उठाया विदेश मंत्री, हमारे भारत के जो विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर, एस जयशंकर के पास उन्होंने अपने इस मुद्दे को उठाया। तो एस जयशंकर का कहना ये है कि, कि भारत में काम करने वाली हर एजेंसी को यहाँ के कानून के हिसाब से चलना होगा। अब आयकर विभाग है तो भारत की है, ठीक है, तो भारत में ये काम करे, तो इसमें क्या है कि आप इस मुद्दा को इन्होंने स्पष्ट रूप से खारिज कर दिया। <coughs> सॉरी, स्पष्ट रूप से खारिज कर दिया कि यहाँ ब्रिटेन में, ब्रिटेन बोल रहे हैं, भारत में जो भी आ, कोई भी ऑफिस है, कहीं भी अगर आयकर का छापा पड़ता है तो भारत के कानून के अनुसार वो छापा पड़ा है। तो फिर इसमें इस मुद्दे को इन्होंने स्पष्ट रूप से आ, मतलब ये जो मुद्दा था उसको साफ कर दिया। बस यही चीज़ मतलब आ, इसी न्यूज़ को यहाँ पे कवर किया गया है, ठीक है। और फिर नेक्स्ट देखते हैं। और फिर इसी में एक बात और आ, आप लोग देख सकते हैं कि जो एफ टी ए एग्रीमेंट, इसका भी जिक्र यहाँ पे किया गया। एफ टी ए जो होता है ना, यानी फ्री, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट पे भी आ, उन्होंने मतलब वो उनसे क्या किया है कि बातचीत इन्होंने किया है, ठीक है।
और नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ ये है कि मणिशंकर अय्यर की बेटी के सेंटर फॉर पॉलिसी रिसर्च का एफसीआर जो लाइसेंस है उसको रद्द कर दिया गया। यहाँ पे ये चीज़ देखेंगे हम कि जो एफ जो सेंटर फॉर पॉलिसी रिसर्च है, एक यह एनजीओ सेंटर है, ठीक है, एनजीओ सेंटर है। और इस एनजीओ सेंटर में क्या किया गया, जो मणिशंकर अय्यर की जो बेटी हैं, ठीक है, इनका मतलब उनका नाम है यामिनी अय्यर, ये इनका लाइसेंस क्या किया गया है कि रद्द कर दिया गया है। क्यों रद्द किया गया है और क्या है ये सेंटर फॉर पॉलिसी रिसर्च जो जिसको मतलब और एफसीआर लाइसेंस क्या है, तो इन सब चीज़ों को हम इस न्यूज़ में देखेंगे। तो ये क्या होता है ना कि ये जो है आप लोग देख सकते हैं कि जो जो सेंटर फॉर पॉलिसी रिसर्च एक तरह का एनजीओ है। एनजीओ क्या होता है, एनजीओ नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन होता है, ठीक है। और एनजीओ के तरह ये मतलब सीपीआर जो है इसका आ, मतलब एक वो चीज़ है सेंटर फॉर पॉलिसी रिसर्च जो है वो क्या करता है कि विदेश से जो भी मतलब वो क्या किया जाता है कि जो भी विदेश से दान दिया जाता है, ठीक है, इसमें क्या है कि विदेश से जो भी दान आता है ना तो वो सीपीआर में ही आता है, ठीक है। और फिलहाल क्या किया गया है कि इस पर रोक लगा दिया गया। क्यों रोक लगा दिया गया? क्योंकि जब यहाँ की जो गवर्नमेंट है उनसे जब ये चीज़ मांगा गया कि भाई अब इसका आप डेटा दीजिए कि कितना रुपया आया कितना रुपया गया, तो इस डेटा देने में ये लोग मतलब असमर्थ रहे, जिसके कारण इस पर वो आ, मतलब क्या किया गया, रोक लगा दिया गया। क्या है ये सीपीआर, ठीक है, तो सीपीआर जो है ना अब 1973 में इसका गठन किया गया था, ठीक है। ये गैर लाभकारी संस्थान है जिसको मतलब आ, ऐसे बोल सकते हैं गैर लाभकारी संस्थान, जिसका प्रमुख उद्देश्य क्या है, ये भारत में जो भी आम जनजीवन को प्रभावित करने वाले जैसे कि आर्थिक सामाजिक जो भी मुद्दे हैं उस पर शोध, फिर से विमर्श करना और परिचर्चा परिचर्चा करना है, ठीक है। और उसके बाद से सीपीआर की जो मतलब मीनाक्षी गोपीनाथ इसकी चेयरपर्सन है, ठीक है। और यामिनी अय्यर जो थी वो कौन है, इसकी प्रेसिडेंट है और मुख्य कार्यकारी भी हैं, ठीक है। और यामिनी वरिष्ठ जो है कांग्रेस के नेता जो मणिशंकर अय्यर हैं उनकी बेटी है, ठीक है। और ये है इसमें दानदाता में मतलब कौन सीपीआर की जो वर्ष 2021-22 की जो रिपोर्ट आती है इसमें क्या है कि Bill and Melinda Gates Foundation, जो बिल गेट्स की जो आ, मतलब वो फाउंडेशन है, उसके बाद से ओक फाउंडेशन है, उसके बाद से आ, यू ड्यूक विश्वविद्यालय है, पेंसिल्वेनिया पेंसिल्वेनिया विश्वविद्यालय है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और हैंड सीडल फाउंडेशन भी इसमें शामिल है, ठीक है। और सीपीआर जो मतलब इसमें दस जो दानदाताओं की श्रेणी में अमेरिका के इसमें छः संस्थान प्रमुख रूप से हैं, ठीक है। और इससे ये क्या है कि विदेश से जो क्या होता है एफ सी आर ए, ठीक है, ये समझेंगे एफ सी आर ए क्या होता है। एफ सी आर ए ये होता है क्या कि विदेश से आर्थिक मदद लेने वाले हर व्यक्ति या संस्था को एफ सी आर ए के तहत रजिस्ट्रेशन कराना अनिवार्य होता है। एफ सी आर ए वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर में आपातकाल के दौरान विदेशी चंदे की निगरानी के लिए वो चीज़ मतलब किया बनाया गया था। अब पूछेंगे आप कि ये बनाने की क्या ज़रूरत पड़ी थी।
हमारे देश में हो सकता है अगर कहीं विदेश से कोई अगर फंडिंग कर रहा है तो हो सकता है वो टेरर फंडिंग भी हो। मतलब कोई अगर विदेशी, अगर कोई नागरिक मतलब पैसा अगर यहाँ इंडिया में इन्वेस्ट कर रहा है या फिर दे रहा है तो इसका मतलब उस पर अगर अंकुश न लगा जाए, उसकी रोकथाम ना की जाए, उसको देखभाल ना किया जाए, नहीं तो ये भी तो हो सकता है कि आ, हम बोल सकते हैं कि जो पैसा है वो टेरर फंडिंग में हो, टेरर फंडिंग के लिए कहीं किया जा रहा हो। तो इस वजह से इस पर क्या किया गया कि एफ सी आर ए की मतलब उसमें रजिस्ट्रेशन आपको करवाना है, फिर आप क्या करोगे, विदेशी चंदा इसमें आप लोग आ, मतलब वो जमा कर सकते हैं, ठीक है। और 2020 में केंद्र सरकार ने क्या किया कि इसमें यूपीए जो 2010 में यूपीए सरकार के क्या किया गया था एफसीआरए को और मतलब स्ट्रांग बनाने के लिए क्या किया गया था कि इसमें संशोधन किया गया और 2020 में भी केंद्र सरकार ने एक बार फिर से इसमें संशोधन किया है, ठीक है। इसमें क्या है कि सोरोस से जुड़ी संस्था की भी इसमें चर्चा की गई है। वार्षिक रिपोर्ट के अनुसार नमाटी इंक ने भी सीपीआर को दान मिलता है, नमाटी इंक जो है उससे भी इसको दान मिलता है। और मीडिया का ये कहना है कि यह अरबपति अमेरिकी निवेशक जो है उनके जिनका नाम है जॉर्ज सोरास से भी ये रिलेटेड है। और एक टीवी रिपोर्ट के अनुसार नमाटी इंक को ओपन सोसाइटी फाउंडेशन से वित्तीय मदद मिलती है, जिसकी स्थापना जॉर्ज सोरास ने की है। नमाटी की वेबसाइट के होम पेज पर सोरोस का परिचय फोटो सहित प्रमुखता से दिया गया है। उल्लेखनीय है कि सोरोस ने बीते दिनों अदानी जो समूह पर हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बाद भारत में भारत के बारे में अवांछित क्या किया था, इन्होंने कमेंट किया था, ठीक है। तो ये है हमारा सीपीआर, ये है सेंटर फॉर पॉलिसी रिसर्च और F C F C R A के बारे में इस न्यूज़ में हम लोगों ने जाना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ में चलते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ ये है हमारा कि सुनियोजित शहर ही करेंगे देश के भाग्य का निर्माण। ये आ, जिसमें ये चीज़ बताया गया कि देश के अभी पचहत्तर साल हो चुके हैं, ठीक है, पचहत्तर वर्ष आज़ादी के मतलब हो चुके हैं और पचहत्तर वर्ष में पचहत्तर नए और बड़े आ, मतलब अगर नियोजित शहर को अगर बसाया गया होता तो आज भारत की मतलब इस न्यूज़ में ये चीज़ कहा गया कि भारत की जो आ, मतलब वो चीज़ है, भारत की दशा और दिशा कुछ अलग ही होती। सुनो सुनियोजित तरीके का मतलब ये चीज़ है कि मतलब कि हर एक चीज़ को देख करके आ, मतलब शहर को बसाना, जैसे कि वहाँ का कचरा का प्रबंधन कैसे होगा, फिर से जल जमाव की जो समस्या होती है उसको कैसे निपट निपटना है, किस तरीके से वहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन की, किसी शहर में कैसे ट्रांसपोर्टेशन की सुविधा को कैसे डेवलप करना है, इस तरीके को लेकर के ये मतलब मतलब ये प्रधानमंत्री जो मोदी हैं उन्होंने ये चीज़ कहा है कि आज़ादी के बाद इक्का दुक्का ही बसाए गए नियोजित शहर। इन्होंने कमेंट किया है कि एक दो ही ऐसे शहर है जो सुनियोजित तरीके से बसाए गए। खैर ये हमारा मसला नहीं, हमारा मसला ये है कि चक्रीय अर्थव्यवस्था क्या होता है और शहरी विकास का बड़ा आधार बना रहा भारत। चक्रीय अर्थव्यवस्था को शहरी विकास का बड़ा आधार बना रहा था। चक्रीय अर्थव्यवस्था में ये चीज़ होता है, ठीक है, जो साइकिलिंग इकोनॉमी ये चीज़ होता है कि अगर मतलब देखा जाए, अगर मान के चलिए कि भारत जो है अभी चक्रीय अर्थव्यवस्था को शहरी विकास का आधार बना रहा है। कैसे? तो देश में जो हर दिन हजारों टन शहरी कचरा निकलता है, तो ये 2014 में सिर्फ देश में 14 से 15 प्रतिशत कचरे का प्रसंस्करण होता था, मतलब इसका प्रोसेसिंग किया जाता था कचरे का 14 से 15 परसेंट ही, ठीक है। लेकिन आज ये 75 परसेंट हो गया है, ठीक है। 75 परसेंट ये कचरे का प्रोसेसिंग हो रहा है, मतलब रिसाइकल किया जा रहा है। जैसे कि आप लोग आ, अगर न्यूज़पेपर देखते होंगे तो फिर आप लोगों को ये चीज़ पता होगा कि स्टील से सड़क बनाना, स्टील का जो कचरा स्लैग है उससे सड़क को बनाना, ठीक है। तो इस तरीके से चक्रीय अर्थव्यवस्था, मतलब एक चीज़ को बार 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 यूज करके उसको इकोनॉमी में डेवलप करना, ठीक है। और फिर यहाँ पे अर्बन प्लानिंग और अर्बन गवर्नेंस के आ, मतलब इन्होंने ये बातचीत किया है कि कैसे इसको आगे आ, सुनियोजित तरीके से शहर को बसाया जाए, तो इसी पे ये चीज़ चलेगा, ठीक है। नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। ये न्यूज़ बहुत ही इम्पोर्टेंट है और इस न्यूज़ को हम लोग देखेंगे, कवर करेंगे। ये जो न्यूज़ है, विदेश मंत्रियों की बैठक में यूक्रेन पर फंसेगा पेंच, ठीक है। इसमें जी ट्वेंटी में अभी जो जी ट्वेंटी की जो बैठक हो रही है नई दिल्ली में, आज ही की आज ही हुआ है, ठीक है। गुरुवार के दिन ये बैठक की जो सारी तैयारियों को पूरा करके और फिर इसमें क्या किया गया कि विदेश मंत्रियों की बैठक, जिसमें नई दिल्ली में इसकी बैठक हो रही है, इसमें आमंत्रित नौ देशों के विदेश मंत्री पहुँचे हैं और तेरह जो है ना बहुराष्ट्रीय एजेंसियों के शीर्ष अधिकारी भी इसमें हिस्सा ले रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे इन देशों के विदेश मंत्री पहुँचे हैं और अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया, ब्राज़ील, कनाडा, चीन, यूरोपीय संघ, France, Germany, Indonesia, Italy, Mexico, ठीक है, और जापान, दक्षिण कोरिया, रूस, अमेरिका, मतलब ये लोग यहाँ पे विदेश मंत्री यहाँ पे पहुँचे हुए हैं, ठीक है। उसके बाद से फिर क्या हुआ है कि यह जो मतलब इंडिया के लिए यह मतलब पहला मौका है जो सारे देश के विदेश मंत्री यहाँ पे और बहुराष्ट्रीय एजेंसियों के शीर्ष अधिकारी भी इसमें भाग ले रहे हैं, बैठे हुए हैं। तो इसमें क्या है कि यूक्रेन पे फंसेगा, इसमें यूक्रेन की मुद्दे को जो रूस यूक्रेन यूक्रेन का जो वार हुआ था, वार हो रहा है, उस पर लेकर के इसमें ये चीज़ किया गया है, ठीक है। तो रूस और यूक्रेन में अभी क्या हुआ है कि कुछ इस तरीके से वो मसला हो गया है कि अमेरिका, कनाडा, फ्रांस, ठीक है, एक तरफ से रूस और चीन हो गया है, रसिया और चीन हो गया है, और दूसरी तरफ से कौन हो गया, America, Canada, France, Britain, Germany हो गया है, ठीक है। तो क्या है कि ये दोनों अपने, अब आगे हम लोग एडिटोरियल में भी डिटेल से इसकी चर्चा करेंगे कि दोनों जो है ना, ये यूक्रेन को और रसिया में अपना अपना फ़ायदा ढूँढने के लिए ये लोग वॉर कर रहे हैं। जैसे कि इसमें फ़ायदा अगर अमेरिका और चाइना, ठीक है, ये आमने सामने तो आ नहीं सकता, लेकिन इसे चाइना अगर रसिया की तरफ से है तो फिर अमेरिका क्या करेगा कि अमेरिका क्या किया है कि यूक्रेन के साथ वो खड़ा है, ठीक है। लेकिन आ, बात यह है कि इसमें जो भारत जो है वो नहीं चाहता है कि जिस तरह से बेंगलुरु में इस संगठन के जो वित्त मंत्रियों के बैठक के बाद संयुक्त बयान जो जारी नहीं किया गया था, वैसी स्थिति यहाँ भी हो, ठीक है। और जो विदेश सचिव हमारे भारत के हैं वो इनका ये चीज़ कहना है, चूँकि ये जो हो रहा है वो भारत में हो रहा है, ठीक है, भारत में हो रहा है। तो विदेश सचिव जो विनय मोहन क्वात्रा जो हैं उनका कहना है कि बैठक में जो यूक्रेन और रूस की जो मौजूद स्थिति पर जो भी बात होगी इसका क्या नतीजा होगा यह भी कुछ कहना सही नहीं होगा। भारत चाहता है कि जो भी प्राथमिकता वाले मुद्दे हैं उन पर फिर बात हो। भारत के लिए यूक्रेन रूस युद्ध के बाद जिस तरह से जैसे कि ऊर्जा हो गया, खाद व उर्वरक संकट संकट की जो स्थिति बनी है वह काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है। और मतलब क्या है कि यह सिर्फ भारत के लिए नहीं बल्कि ग्लोबल जो साउथ देश जो भी हैं, जो भी विकासशील और विकसित देश हैं, उनके लिए भी बहुत महत्व रख, रखता है ये चीज़, ठीक है। और 2023 में जो वैश्विक अर्थव्यवस्था है उसकी विकास दर संभावित मतलब जो क्या होगा कि गिर भी जा सकता है और महंगाई भी, महंगाई की स्थिति जो है उस पर भी बात मतलब बात करने की जो संभावना बन रही है, ठीक है। और फिलहाल इस मुद्दे पे अभी आ, आ, मतलब इन सब चीज़ों को लेकर के बातचीत होने वाला है, ठीक है। बस इस न्यूज़ में यही है और फिर नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ ये है कि क्वाड जो है, क्वाड के बैठक के लिए भारत आ सकते हैं जापान के जो विदेश मंत्री। क्वाड क्या है, क्वाड के बारे में हम लोग जानेंगे। और विदेश मंत्री ये भारत में मतलब आने वाले हैं। कौन है जापान के विदेश मंत्री, तो इनका नाम है योशीमासा हयाशी, ठीक है। और ये हिस्सा नहीं ले रहे हैं जी ट्वेंटी में, लेकिन ये क्वाड के बैठक में हिस्सा लेने के लिए भारत आ सकते हैं, ठीक है। और क्वाड देशों के जो विदेश मंत्रियों की बैठक जो शुक्रवार की मतलब जो कल जो है उसको सहमति बनाई गई है, ठीक है। और इसमें क्वाड में कौन-कौन से देश हैं, तो आप लोगों को पता होगा कि जापान, अमेरिका, भारत और ऑस्ट्रेलिया का ये संगठन है, ठीक है। और इसका जो सालाना बैठक जो होता है मई या जून में ये मतलब होता है। और इस बार का जो बैठक होगा ऑस्ट्रेलिया में 2023 में, वो 2023 में होना है, ठीक है। बस इस इसमें कुछ खास वो चीज़ नहीं है, बस इतना याद रखिए जापान के विदेश मंत्री का नाम योशीमासा हयाशी है। और क्वाड में जो भी संगठन है वो संगठन में जो भी देश है जापान, अमेरिका, भारत और ऑस्ट्रेलिया है, ठीक है। और जापान के मंत्री का नाम आपको बता ही दे योशीमासा हयाशी। और इसकी बैठक जो 2023 में होगी वो कहाँ होगी, ये होगी कहाँ पे, ये होना है ऑस्ट्रेलिया में होना है, ठीक है। नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। नेक्स्ट ये है कि समानता की चाहत रखता न्याय जगत। ये एडिटोरियल में ये बहुत ही अच्छा इन्होंने लेख लिखा है। ये जो लेखक हैं पूर्व प्रशासनिक अधिकारी भी हैं। इन्होंने ये चीज़ कहा है कि समानता की चाहत रखता न्याय जगत, जैसे कि संविधान के अनुच्छेद में इन्होंने ये चीज़ बताया है कि अच्छा हो कि सुप्रीम कोर्ट हिरासती पूछताछ पर सिद्धांत प्रतिपादित कर दे जिससे सभी आरोपियों के साथ समान व्यवहार हो। जैसे कि अभी ये बहुत ही न्यूज़ चल रहा है कि जो दिल्ली के जो उप मुख्यमंत्री और जो मनीष सिसोदिया जो मतलब और शिक्षा मंत्री मनीष सिसोदिया जो जिनको गिरफ्तार किया गया है, तो उनको गिरफ्तार करके स्पेशल ट्रीट दिया जा रहा है, ठीक है। जो पाँच दिन के लिए उनको विशेष अदालत ने मतलब गहन पूछताछ के लिए रिमांड पे पाँच दिन के लिए रखा है। तो इन्होंने ये चीज़, ये जो लेख लिखे हैं, इन, इनका ये चीज़ कहना है कि जो संविधान के जो अनुच्छेद चौदह में जो दिया जाता है, कहा जाता है कि अनुच्छेद चौदह में ये चीज़ लिखा हुआ है कानून के समक्ष समानता, तो क्या ये सिद्धांत जो है वो पवित्रता के साथ पूरा किया जा रहा है? इस पे इन्होंने प्रश्न चिन्ह उठाया है। क्यों? क्योंकि क्या किया जा रहा है कि इनको पाँच दिन के लिए सीबीआई जो रिमांड में दिया गया है, इनके लिए क्या किया गया है कि जो जैसे एक आम नागरिक, इनके साथ अब बता रहा हूँ कि कैसे चेक, मतलब इनका कैसे रिमांड पे इनको लिया गया है। इनको लिया गया है कि जो सीसीटीवी कैमरे की नज़र में ही मतलब जो भी अधिकारी होंगे वो पूछेंगे। उसके बाद से रोज़ शाम को छः से सात बजे के बीच आधे घंटे के लिए वो अपने वकील से मिल सकते हैं, जिसमें कोई सीसीटीवी कैमरा नहीं होगा या फिर कोई उनकी बातचीत को नहीं सुनेगा, ठीक है। रोज़ अपनी पत्नी से पंद्रह मिनट मिल सकेंगे और अड़तालीस घंटे में उनकी मेडिकल की भी जांच की जाएगी, ठीक है। हर एक अड़तालीस घंटे पे उनकी मेडिकल की जांच की जाएगी। और इन पे पता है करोड़ों रुपए का ये भ्रष्टाचार के आरोप में ये गिरफ्तार हुए हैं और ये कोई स्वतंत्रता सेनानी तो है नहीं। लेकिन क्वेश्चन ये है, प्रश्न चिन्ह ये खड़ा होता है, क्या आम नागरिक को जब रिमांड पे लिया जाता है, आम नागरिक को, को रिमांड पे जब पूछताछ के लिए हिरासत में लिया जाता है, तो क्या ऐसे उन लोगों के साथ भी सेम स्वतंत्रता का जो कानून के समक्ष समानता का जो अधिकार है उसका फॉलो पालन किया जाता है? तो आप लोग बताइए, नहीं किया जाता है। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो रिमांड में ही पूछताछ के दौरान ही उनकी जान चली जाती है, थर्ड डिग्री ट्रीटमेंट इन उनके साथ मतलब वो चीज़ किया जाता है। लेकिन ये मनीष सिसोदिया जो हैं उप मुख्यमंत्री, इनके लिए एक अलग ही व्यवस्था की गई है। तो कहीं ना कहीं ये हमारे संविधान के अनुच्छेद चौदह जो कानून के समक्ष समानता का जो सिद्धांत है उस पर कहीं ना कहीं ये चीज़ क्या करता है, ये पवित्रता पे कहीं ना कहीं क्वेश्चन उठाता है। इसी के विषय में ये समानता की मतलब जो आ, इसी पे ये इन्होंने अपना आर्टिकल लिखा हुआ है। नेक्स्ट देख, ये बहुत ही बढ़िया आर्टिकल है कि रूस यूक्रेन युद्ध से कितना बदला विश्व, ठीक है। इस आर्टिकल को ये मतलब यूज किया जा सकता है। आ, आपको जो भी जीएस के पेपर होते हैं उसमें अगर कुछ ऐसा क्वेश्चन आता है तो आप लोग वहाँ पे यूज कर सकते हैं। इनका ये कहना है कि ये जो राइटर हैं, जो इन्होंने लिखा है कि ये अंतर्राष्ट्रीय मामलों के जानकार हैं, इनका नाम है डॉक्टर रईस सिंह। इन्होंने ये चीज़ कहने का कोशिश किया है कि पिछले वर्षों जो भी विश्व के जो तहरीर स्क्वायर, इंडिपेंडेंट स्क्वायर और कैपिटल हिल जैसी अनेक घटनाएं देखा देखा गया था, लेकिन ये जो मतलब जो घटनाएं थी वो एक तरफ से जो भी आम जो लोग होते हैं उनके गुस्से की जो अभिव्यक्ति के रूप में ये प्रस्फुटित हुई थी, ठीक है। लेकिन जो संभवतः व्यवस्था से असंतुष्टि का ये चीज़ परिणाम था। लेकिन ये जो रूस और यूक्रेन का जो भी वॉर हो रहा है, तो क्या ये वॉर अचानक शुरू हुआ या फिर इसका पहले कहीं ना कहीं आ, इसका नतीजा क्या निकला, और क्या फिर ये भी हो सकता है कि इसका पहले कहीं ना कहीं शुरुआत पहले भी हो चुका था। तो इस चीज़ को इन्होंने इस आर्टिकल में कवर किया है, ठीक है। और जैसे कि 2013-14 ये जो युद्ध है, इनके अनुसार ये जो युद्ध है उसमें क्या किया गया कि पश्चिमी पक्ष के लिए रूस को इसमें कटघरे में खड़ा कर रहा है और दूसरा पक्ष जो पश्चिमी ताकतों को देखा जाए तो गौर से देखें तो रूस यूक्रेन का युद्ध वर्ष 2013-14 में ही शुरू हो गया था, जिसकी प्रस्तावना बहुत पहले ही लिखी जा चुकी है, ठीक है। और 2022 से इसका उपसंहार लिखना अब जा कर के स्टार्ट हुआ है, लेकिन अभी तक ये पूरा नहीं हो पाया है। देखा जाए तो ऐसा बोला जा सकता है कि रूस और यूक्रेन युद्ध से आखिर दुनिया ने सीखा क्या, इसका कोई नतीजा निकला क्या, इस युद्ध में कौन जीता और कौन हारा, अभी तक तो कोई पता ही नहीं चला। लेकिन पुतिन, चलिए शुरुआत करते हैं, पुतिन कब से स्टार्ट हुआ था? 24 फरवरी 2022 को युद्ध की घोषणा कौन करता है? तो जो पुतिन करते हैं, जो पुतिन ये स्टार्ट कर देते हैं, व्लादिमीर पुतिन जो रसिया के हैं, इन्होंने ये क्या किया कि इस युद्ध को स्टार्ट किया। 24 फरवरी युद्ध की घोषणा कर देते हैं और अपने जो स्पीच में अब बहुत सारी बातों को ये चीज़ मतलब बोलते हैं कि भाई अंतर्राष्ट्रीय संबंधों और युद्ध से भी जो कूटनीति है उस पर भी इन्होंने अपनी बात को रखा, ठीक है। और पश्चिमी जो विश्व में जो धुंधलेपन को बनाए रखा, कारण जो भी रहे हो, ठीक है, पुतिन के भाषण के माध्यम से विश्व के सामने जो भी बातें रखी थी वह यह इशारा कर रही थी कि यूक्रेन तो केवल युद्ध का मैदान, ग्राउंड है। यूक्रेन अगर देखा जाए तो केवल ग्राउंड है, वास्तविक प्रतिद्वंदी तो है ही नहीं। यूक्रेन की क्या कैपेसिटी जो रसिया का मुकाबला कर सके। अब इसमें है कौन, इसकी पृष्ठभूमि में अगर चलते हैं तो उन्नीस सौ इक्यानवे में जैसे सभी जानते हैं कि सोवियत संघ के जो सोवियत संघ का जो विघटन हुआ था उसके साथ ही एक डेमोक्रेटिक कंट्री के रूप में यूक्रेन निकल करके आता है, ठीक है। उसके बाद से फिर इसमें ये चीज़ मतलब वैसा ही विचार था, डेमोक्रेटिक कंट्री के रूप में जैसे ही आता है, ठीक है। तो अगर ये चीज़ देखा जाए कि इस विघटन के रूस पर डाके के रूप में देखा गया था, जैसे कि कभी हिटलर और मुसोलिनी का वर्साय की संधि के बाद दिखा। सभी जानते हैं कि इसमें नाजीवाद और फांसीवाद पनपा था और अंततः विश्व को विश्व युद्ध तक ले गया था। हालांकि आज के हालात कुछ अलग हैं, परंतु फिर भी विश्व संकट का सामना तो कर ही रही है, ठीक है। संभवतः हाल फिलहाल में बस यही संकट जो है वो खत्म होने वाला नहीं है। कारण क्या है? तो कारण एक तरफ है अमेरिका सहित पश्चिमी देशी यूक्रेनी राष्ट्रपति की अपील पर यूक्रेन हथियार, यूक्रेन को हथियार उपलब्ध करा रहे हैं, और दूसरी तरफ कौन है? दूसरी तरफ रूस है जो धीरे धीरे एटम बम, एटमी बम को आ, मतलब जो जो युद्ध है वो एटमी युद्ध की ओर जाता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर ये चीज़ बोला जाएगा क्या हम लोग बारूद के ढेर पे पूरा विश्व है, तो बिल्कुल आ, मतलब देखा जा सकता है कि बिल्कुल है। क्यों है? तो जनवरी 2023 में अमेरिका और ब्रिटेन ने यूक्रेन के चैलेंजर टू टैंक और जर्मनी ने अपने लेपर्ड टैंक देने का वचन किया था। ठीक है, अमेरिका और ब्रिटेन ने यूक्रेन को चैलेंजर चैलेंजर का दो टैंक और जर्मनी ने अपने लेपर्ड टैंक देने का वचन दिया था। किसको? ये दिया था यूक्रेन को। ठीक है, और दूसरी तरफ रूस ने क्या किया, स्टार थ्री को सस्पेंड करने का निर्णय ले लिया। ठीक है, इसके निहितार्थ तो हैं ही, दूरगामी प्रभाव भी, आशंकाएं भी हैं इसके साथ साथ। इसके लिए भले ही पश्चिमी दुनिया रूसी को भले दोषी ठहरा रही हो, ठीक है, लेकिन वास्तविकता यह है कि सोवियत संघ के पतन के बाद अमेरिका ने इतिहास के एक युग के अंत की जो छदम झूठा परिकल्पना जो है उसकी तैयार कराई और उसका प्रचार प्रसार किया गया। सोवियत संघ जो है वो खंडहरों पर उगे स्वतंत्र देशों को जिस प्रकार से यूरोपीय संघ और नाटो का सदस्य बनने की रणनीति रूस को निस्तेज बनाकर उसके अस्तित्व को समाप्त करने जैसा ही थी। ठीक है, नाटो जैसी संगठन जो है और फिर से यूरोपीय यूनियन जो संगठन है, तो कहीं ना कहीं ये मतलब जो भी डेमोक्रेटिक कंट्री के रूप में रसिया निकल करके आया, तो कहीं ना कहीं उस पर उसको फिर से निस्तेज, उसको प्रभावहीन करने के ही बराबर था कि भाई तुम नाटो में मिल जाओ, तुम यूरोपीय संघ में मिल जाओ और उसके बाद से हम क्या करेंगे, हम मतलब हम तुम्हारी रक्षा करेंगे। ठीक है, तो कहीं ना कहीं ये रूस को टैकल करने के लिए ये सब किया गया। लेकिन इसमें इसका खामियाजा भुगता कौन? इसका खामियाजा भुगता छोटे छोटे देश भुगतते हैं, जैसे कि यूक्रेन। ठीक है, यूक्रेन आ, क्या कर रहा है, यूक्रेन उसकी खामियाजा भुगत रहा है। इसमें फ़ायदा यूक्रेन को थोड़े ही हुआ, फ़ायदा अगर कहीं ना कहीं देखा जाए तो अमेरिका को हो रहा है। America direct to direct Russia से बदला लेना चाह रहा है, चाइना भी डायरेक्ट टू डायरेक्ट किससे, अमेरिका से बदला लेना चाह रहा है, इसलिए रूस का सहयोग कर रहा है। ठीक है, तो ये चीज़ मतलब देखा जा सकता है कि जो देश अगर ये इसमें ये बोला गया है कि अगर आ, मतलब जो हमारे पास मूल चीज़ों की आ, कमी है, जैसे कि आ, मतलब जैसे कि एजुकेशन पे से लेकर के वो करके, भुखमरी से लेकर के, जो ग्लोबल वार्मिंग जैसे इफेक्ट हैं, इन सब चीज़ों पे अगर वो चीज़ प्रॉब्लम पे अगर सब सारे देश मिल करके सॉल्व करने की कोशिश करें तो वो ठीक है, ना कि एक दूसरे को युद्ध में अपने फ़ायदे के लिए युद्ध में ढकेल देना और फिर आ, मतलब अपना उसमें फ़ायदा देखना। ठीक है, इसी चीज़ को लेकर के इस आर्टिकल को लिखा गया है इसमें। ठीक है, एक और आ, बहुत ही यहाँ पे इंटरेस्टिंग मतलब कॉलम आर्टिकल है कि बुद्धिजीवी और बुद्धिजीवी में अंतर। ठीक है, बहुत ही अच्छा लगा ये, आप लोगों को भी जानना चाहिए। आ, बात ये है कि कोई कितना भी बोल ले, ये शुरुआत करते हैं, लाख चाहे लाख कोई कहे कि ज़माना बुद्धिजीवियों का है, तो इनका कहना है कि हम तो मानते हैं कि भाई ज़माना बुद्धिजीवियों का है ही नहीं, ये बुद्धूजीवियों का है। और जो बात जो है वो बुद्धि बुद्धूजीवियों में है, वो बुद्धिजीवियों में है ही नहीं। कैसे? जैसे कि बुद्धूजीवियों का मतलब ही क्या होता है, बुद्धू यानी कि मूर्ख लोग। तो मूर्ख लोग जो है ना, मूर्ख लोग क्या करते हैं, जैसे चालाक लोग और जो भी बुद्धिजीवी हैं, जो इंटेलेक्चुअल पर्सन है, वो क्या करते हैं, वो आंकड़ों पे भरोसा करते हैं, डेटा कलेक्ट करेंगे, उसका परिणाम रिजल्ट सोचेंगे, फिर ये काम करेंगे और फिर बहुत सारा चीज़ एनालिसिस करके ही वो चीज़ उस पर निष्कर्ष पे पहुंचेंगे। लेकिन क्या करते हैं वो भी मूर्ख जो लोग हैं वो अपनी मूर्खता पे विश्वास करते हैं, ठीक है, और सफल सिद्ध हो जाते हैं, सफल भी सिद्ध होता है। बहुमत का महत्व क्या होता है, कोई भी बात जो है वो बुद्धिजीवी ठीक तरह से नहीं बता सकता, लेकिन वह तो सदैव अपनी स्वयं अक्लमंदी की उसमें वो चीज़ रहता है कि अरे मैं तो होशियार हूँ। लेकिन अगर बहुमत की बात अगर की जाए तो बुद्धूजीवियों में यानी कि मूर्ख लोगों की अगर बहुमत में अगर हो तो वहाँ पे ये चीज़ है कि उन लोगों की संख्या वो चीज़ हो जाती है, मतलब वो वही लोग जो बोलेंगे सही है, वहाँ पे आप नहीं कुछ बोल सकते। वो कहा भी गया है कि अगर मूर्खों की हर एक बात को मान लेना सही होता है, खासकर तब जब वो काफ़ी संख्या में है, नहीं तो आपकी जान भी जा सकती है। ठीक है, तो ज़्यादा अगर जनसंख्या में मतलब वो लोग हैं, मूर्ख लोग हैं, तो उनसे बहस करना ये चीज़ है। अगर वो लोग बोले कि भाई गधा आसमान में उड़ता है, तो आप लोग ये बोल सकते हैं कि हाँ भाई बिल्कुल सही बोल रहे हो, कल ही तो उड़ करके मेरे बरामदे में आया हुआ था। तो इस तरीके से आप लोग उन लोगों से छुटकारा पा सकते हैं। ठीक है, उसी पे ये बहुत ही अच्छा लगा आर्टिकल, तो इन्होंने ये चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है। नेक्स्ट न्यूज़ यहाँ पे ये है कि भारत बनेगा सबसे सस्ता फाइव जी बाज़ार। बिल गेट्स जो हैं उन्होंने ये चीज़ बोला है कि भारत को हम लोग सबसे सस्ता फाइव जी बाज़ार बनाएंगे और कनेक्टिविटी इंफ्रास्ट्रक्चर की मतलब इन्होंने मतलब माइक्रोसॉफ्ट के साथ जो संस्थापक हैं बिल गेट्स ने, तो भारत के कनेक्टिविटी और इंफ्रास्ट्रक्चर की बहुत तारीफ़ की। उन्होंने कहा कि भविष्य में सबसे सस्ता जो फाइव जी होगा वो भारत का ही होगा और भारत के पास एक बेहतरीन डिजिटल नेटवर्क भी है और अच्छे कनेक्टिविटी वाले स्मार्टफोन यूजर्स की संख्या भी जो भी है वो मतलब बहुत ही ज़्यादा है। तो इन्होंने मतलब लचीला मतलब फ्लेक्सिबल और सस्टेनेबल जो इकोनॉमी है उनका निर्माण जो है वो डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर का वादा विषय पर इन्होंने बुधवार में जो दिल्ली में आयोजित एक सेशन को इन्होंने जी ट्वेंटी का जो बैठक हुआ उसमें इन्होंने ये चीज़ को संबोधित भी किया, ठीक है। और बिल और मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन के को चेयर मैन बिल गेट्स ने डिजिटल पहचान प्रदान करने वाले जो भारत के प्रयासों को भी उन्होंने सराहना किया। तो अच्छी बात है भारत के लिए। और उसके साथ जैसे बिल गेट्स फाउंडेशन जो है, बिल एंड मेलिंडा गेट्स, ये कहीं भी किसी भी देश में आपदा आता है या फिर वहाँ के स्वास्थ्य को लेकर के, शिक्षा को लेकर के ये लोग जागरूक रहते हैं और अपनी फाउंडेशन के थ्रू वहाँ पे लोगों को क्या करते हैं कि सहयोग पहुँचाते हैं, ठीक है। तो इंडिया के लिए अच्छी बात है कि भारत को ये बोल रहे हैं कि फाइव जी सस्ता बाज़ार हम बनाएंगे, तो अच्छी बात है। नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। और ये बहुत ही <laughs> मज़ेदार बात है कि सोशल मीडिया पे एक गमला चुराते हुए, कार से गमला चुराते हुए वो चीज़ वायरल हुआ था, ठीक है। तो आप लोगों को मैं बता दूं उस कार की कीमत चालीस लाख की है। और ये जी ट्वेंटी सम्मेलन में जो सड़क पे जो क्या किया गया कि मतलब सजावट के लिए जो क्या किया गया है कि गमला लगाया गया था, इन्होंने एस यू वी कार में इन्होंने मतलब कार्निवल जो कार का नाम है एस यू वी किया का कार्निवल जब्त की गई, जिसकी कीमत लगभग चालीस लाख रुपए है, ठीक है। और जो <laughs> उस व्यक्ति की पहचान भी की गई वो जी एम डी ए में अधिकारी है, मतलब बताया जा रहा है। और जो दिल्ली के जो गुरुग्राम एक्सप्रेस वे है वो विदेशी मेहमान के स्वागत के लिए वहाँ पे लगाया गया था, एम बी एस मॉल के सामने जो फूलों के गमले से रखे गए थे। वहाँ पे दोपहर जो होटल लीला के नज़दीक से वी आई पी नंबर वाली किया कार्निवल खड़ी कर जो दो लोग गमले उठाकर उसमें रखने लगे, तो किसी ने क्या किया कि इनका वीडियो बना करके सोशल मीडिया पे डाल दिया, तब से ये ये लोग भी वायरल हो गए, फेमस हो गए। और इनको क्या किया गया है कि मतलब गिरफ्तार किया गया था, लेकिन फिर जमानत पे इनको छोड़ दिया गया और इन्होंने अपनी गलती को वो चीज़ किया है, स्वीकार किया है। तो सीसीटीवी और कैमरे का युग है तो समझ ही सकते हैं, तो कोई भी काम, हालांकि <laughs> ये गमला कहीं चोरी कर रहे थे, कोई बात नहीं, इन्होंने अपना वो जुर्म जो है वो स्वीकार किया है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट न्यूज ये आया है कि आ, मतलब जांच के बाद जो एफबीआई जो है, federal bureau of investigation, America की एजेंसी है एफबीआई, उसके जो डायरेक्टर हैं क्रिस्टोफर रे ने ये चीज़ बताया कि कोविड नाइन्टीन जो जो मतलब जो पेंडेमिक हुआ था वो चीन के वुहान शहर में स्थित लैब से फैलने से इनकी पुष्टि कर दी गई है, ठीक है, कि वो वहीं से ये लैब से बाहर आया था और दुर्घटना बस प्रयोगशाला से ये बाहर आ गया। तो उसके बाद पूरी दुनिया में क्या हाहाकार मचा दिया कि भाई कोविड कोविड, ठीक है। तो ये इन्होंने कहा है कि कोरोना वायरस वुहान लैब से फैला है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं।
नेक्स्ट न्यूज़ ये है कि भारतवंशी एमआईटी प्रोफेसर जो हैं वो उनको क्या किया गया है कि उनको जी मार्कोनी पुरस्कार दिया गया है, ठीक है। भारतवंशी जो एमआईटी प्रोफेसर हरि बालकृष्णन को मार्कोनी पुरस्कार ये चीज़ दिया गया। और ये इनको दिया किस क्षेत्र में दिया गया है, तो वायरलेस नेटवर्किंग और मोबाइल सेंसिंग के क्षेत्र में मौलिक खोज के लिए इनको दिया गया है। नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ यहाँ पे चैट जीपीटी जीपीटी जो है उसके बारे में है। जैसे कि गूगल और जो भी सर्च इंजन है वो मतलब उससे भी एक ही जवाब, ये सटीक जवाब देने को, देने के लिए ये जाना जा रहा है चैट जीपी जीपीटी। ये क्या कर रहा है कि जो भी माइक्रोसॉफ्ट का जो एआई बिंग है और गूगल का बार्ड एआई सर्च इंजन की दौड़ में ये क्या मेहनत कर रहा है, बेचारा मशक्क़त कर रहा है कि ये भी आगे निकले, ठीक है। लेकिन आ, सावधानी भी इसके साथ ज़रूरी है। एक ही सटीक जवाब ये देता है तो इस पर कई सवाल भी उठ, मतलब खड़े उठते हैं कि क्या ऐसे भी हो सकता है क्या। तो इस वजह से इसके बारे में यहाँ पे ये आर्टिकल, ये न्यूज़ दिया गया है, ठीक है। ये कोई खास उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन बस ये चीज़ जान जाइए कि चैट जीपीटी जो है इसमें आर्टिफि ओपन आर्टिफिशियल एजेंसी जो ओपन एआई इसमें काम करती है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस काम करती है, जिसका दुरुपयोग भी किया जा सकता है, ठीक है। तो बस इतना ही आपको यहाँ पे जानना है। नेक्स्ट देखते हैं। और नेक्स्ट न्यूज़ ये है कि जम्मू कश्मीर में एक और उपलब्धि, सिंधु नदी पर बना जो आर्च ब्रिज है इसको तैयार किया गया है। इसकी लंबाई 110 मीटर लंबा है, दस दशमलव पाँच जीरो मीटर चौड़ा है और 2021 में ये काम शुरू हुआ था और इसकी लागत जो है वो तेईस दशमलव सात नौ करोड़ रुपए की लागत है और पंचानवे प्रतिशत ये काम पूरा हो गया है। और इस ये इससे ये फ़ायदा है कि ये जो बना है सिंधु नदी पे ये बना है और इसको बाद से मतलब इसी माह इसको खोल दिया जाएगा। अमरनाथ के जो यात्री भी हैं इसी से श्रीनगर लेह मार्ग पर आ, मतलब ये आ, जा सकते हैं, ठीक है। श्रीनगर लेह मार्ग है और अमरनाथ के यात्री भी जा सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ है। और नदी तल से तीन सौ उनसठ मीटर पे ये जो सबसे ऊंचे आर्क ब्रिज के नाम से जाना जा रहा है ये, ठीक है। और और ये बना कहाँ पे है, तो ये बना है गंदरबल ज़िले के वाइल इलाके में सिंधु नदी पे बनाया गया है, ठीक है। एक बहुत ही प्यारा सा यहाँ पे ये न्यूज़ है कि जापान का गुड़िया महोत्सव, ठीक है। तो जापान में प्रतिवर्ष जो महिला व बच्चों के उत्तम स्वास्थ्य और खुशी का जश्न मनाने के लिए ये यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, कटसुरा बिग हिमांसुरी जो हिनामात्सुरी उत्सव मनाया जाता है, इसे गुड़िया बालिका दिवस भी कहा जाता है। इस मौके पे कात्सुरा शहर के तोमिसाकी मंदिर में सीढ़ियों पर हीना गुड़िया सजाई जाती है और हिनामा, हीना मात्सुरी को हीना मत्सुरी भी कहा जाता है, इसका अर्थ होता है गुड़िया महोत्सव, ठीक है। तो गुड़िया महोत्सव कहाँ से रिलेटेड है? तो ये जापान से रिलेटेड, इतना याद रखिएगा। बाकी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि स्वास्थ्य से रिलेटेड कुछ चीज़ें हैं कि हर रोज़ ग्यारह मिनट टहल कर गंभीर बीमारियों को दूर रखें, मतलब कि स्वास्थ्य को लेकर के जागरूकता यहाँ पे न्यूज़ है। फिर सिर में लगी चोट से बढ़ता है ब्रेन कैंसर का जोखिम, ठीक है। तो ये मतलब ये प्रकाशित किया गया था करंट बायोलॉजी जर्नल में, इसको प्रकाशित किया गया है, ठीक है। और बीस हज़ार से अधिक लोगों के मेडिकल रिकॉर्ड की इसमें जांच की गई। तो मस्तिष्क कैंसर जो होता है वो ब्रेन कैंसर का जोखिम बना रहता है अगर सिर में आपको चोट लगती है तो, ठीक है। म्यूटेशन मस्तिष्क की सूजन के साथ साथ ये क्या करते हैं कि जो कैंसर के जो कैंसरकारिक एलिमेंट है वो क्या करते हैं कि तालमेल बैठा लेते हैं मस्तिष्क सूजन सूजन के साथ साथ, ठीक है। और उम्र बढ़ने के साथ साथ ये ब्रेन कैंसर की संभावना को मतलब इसमें बढ़ जाती है, ठीक है। और ये कहाँ के शोधकर्ताओं ने किया है? तो यूनिवर्सिटी कॉलेज लंदन के शोधकर्ताओं ने इसको बताया है। तो और ब्रेन ट्यूमर के लक्षण क्या क्या है? तो सिर दर्द करना, मामूली दृष्टि दोष, हकलाना, कमजोरी और सुस्ती और संतुलन बिगड़ना, ये आपका ब्रेन ट्यूमर के लक्षण है। तो नीचे तो बस वो फिल्म से रिलेटेड वो चीज़ है। तो कैसा लगा आप लोगों को ये आ, आज का सेशन, आप लोग बताइएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। फिर आ, मिलते हैं कल के वीडियो में। आ, अच्छा लगे तो फिर कमेंट करना ना भूलिएगा लोग, ठीक है। और भी इसमें इम्प्रूवमेंट करेंगे और धीरे धीरे इसमें इम्प्रूवमेंट करने की ज़रूरत भी है। इसका पीडीएफ मैं, मैं डाल दूंगा अपने टेलीग्राम चैनल पे, तो आप लोग वहाँ से देख सकते हैं। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट कल, और तब तक के लिए आप सभी को जय हिंद।